हेलो गाईज कैसे आप सब आज हम बात करेंगे पोलिसिस्टिक ओवेरियन डिजीज की जिससे PCOS या PCODB कहते हैं ये आज कल का बहुत कॉमन इशु है जो आलमोस्ट हर दस में से तीन से चार गल्स फेस करेंगे इस वीडियो में मैं कोशिश करूँगी कि मैं अब इस पूरे टॉपिक को कवर करूँ जिसमें मैं बताऊंगी कि पोलिसिस्टिक ओवेरियन डिजीज एक्शली है क्या क्यों होती है इसे कंफर्म कैसे करते हैं इसकी कॉम्प्लिकेशन्स क्या है और इसकी ट्रीटमेंट क्या है फर्स्ट फॉपॉलम डिसकस करेंगे कि वट इस पीसी उएस पीसी उएस की जो में कंप्लेन होती है वो होती है उलिकुमेनोरिया Lecomenuria actually है कि जिसमें period cycle 32 days से prolong हो जाता है Mostly जो girls होती है उन्हें 2-2 month, 3-3 month, even 6-6 month तक periods आते ही नहीं है Second issue होते है उन्हें वो acne आजाती है बहुत जादा face पे Acne के इलावा हर्सोटिसम होता है जिसे हम unwanted facial hairs बोलते हैं इसमें चिन पे आ जाते हैं बाल अच्छा इसके इलावा होते है एलोपेशिया, एलोपेशिया जो सर के बाल होते हैं वो गिरने स्टार्ट हो जाते हैं फिर कुछ females जो है वो अगर ultrasound करवाती है तो उनके ultrasound पे findings आती है कि उनकी ovaries जो है वो polycystic शो होती है या ओगरी का जो volume होता है वो 10 ml से ज्यादा होता है अब अगर किसी female में उलीकुमेनोरिया, acne या हर्सियोटिसम और जो ultrasound finding है इनमें से कोई भी दो प्रेसिट हो तो उसको PCOS हो लेबल कर दिया जाता है अब हम बात करेंगे कि PCOS होती क्यों है इसकी जो main reason है वो unknown है इसकी कोई भी etiology अभी तक find नहीं हो पारी कि क्या होता है लेकिन different patients जो है उनकी history के according कहा जाता है कि हर्मोनल imbalance हो जाता है जिसमें LH और FSH ratio बहुत ज़्यादा हो जाती है और most important जो है इसमें obesity होती है कि BMI जो होता है वो 30 से ज्यादा हो जाता है central obesity होती है जिसकी वैसे insulin resistance जो है वो start हो जाती है कुछ females में जो होता है वो hyperandrogenism हो जाता है मतलब androgen hormone जो होता है इसके राव जो testosterone hormone होता है जो कि males hormone हो ज्यादा होने लग जाते है और बहुत कम लोगों में जो है जो है वो genetics reason भी होती है अब बात आती है कि इसके test जो है इसकी investigations क्या होती है जो पहले मैंने बात की है कि oligumenoria, acne, arharsitism और ultrasound findings इन तीनों में से कोई भी दो positive हो जाए तो उसको PCOS label कर दिया जाता है इसकी लावा जो होता है हर्मोनल profile करवाई जाती है जिसमें LH, FSH, TSH, prolactin और testroceron जो हर्मोन्स होते हैं उनके test होते हैं जी अब बात आती है इसकी complications की complications मैं पहले इसके बता रही हूँ था कि अगर कोई भी PCOS को face कर रहा है तो वो इसको ignore ना करे और इसका फॉरण से treatment जो हो start करते अच्छा complication में जो most important है जो daily मैं भी अपने क्लिनिक में देखती हूँ वो है subferdility मतलब कि an ovulation हो जाती है जाहरे periods नहीं आ रहे तो उन्हें को minoria चल रहा है तो ovulation नहीं हो पा रही है intermittent ovulation हो रही है अब ovesty है तो ovesty में dyslipidemia भी होंगे जिसके वसे ischemic heart disease होने के chances भी बढ़ जाते हैं लेटर ओन और कुछ लोग होते हैं जिन में periods हो ही नहीं रहे एन ovulation स्टार्ट हो जाती है एमनोरिया स्टार्ट हो जाता है तो उसकी वैसे जब long term एमनोरिया रहेगा तो endometrium hyperplasia हो जाएगा जो कि लेटर ओन endometrium cancer कास करवा दिता है अब आज आता है most important बात वो है PCUS का treatment PCUS का treatment जो है most most important है वो है lifestyle modification 60% patient जो है lifestyle modification से ही cover कर जाते है अब lifestyle modification में आपने करना ये है कि आपने अपना weight reduction करना है अपनी daily walk करनी है walk exercise इसे आपने अपनी life की एक routine बना लेनी है इसके साथ साथ आएगा आपका diet plan जिसमें dairy जो है उसे आपने fully avoid करना है junk आपने fully avoid करना है आपने vegetable का इस्तमाल ज्यादा से ज्यादा करना है और एक proper जो है PCUS का diet plan होता है जो के YouTube मेरे चैनल पे भी available है आप उसे इस्तमाल कर सकते है इसकी treatment में आजाता है seed cycling जो कि आजकल बहुत बहुत ज़्यादा in है और उसके बहुत ज़्यादा अच्छे results है even मैंने बहुत से लोगों को follow करवाया है तो इसके बहुत ज़्यादा अच्छे outcomes आए है अब seed cycling है क्या कि पूरा जो हमारा period cycle है वो 30 days का होता है उसे हमने two parts में divides कर देना है पहले 15 days and last 15 days पहले 15 days आपने दो seeds इस्तमाल करने हैं जिसमें आपने एक शमच लेनी है flex seeds की और एक शमच आपने लेनी है pumpkin seeds की अब ये seeds आपने थोड़े से grind करने हैं like हलके दादर की होगे next जो 15 days होगे मतलब जो second half होगा उसमें आपने लेने है sesame seeds और sunflower seeds ये जो seed cycling है इसे आपने continuously follow करते रहना है क्योंकि इसके जो results है वो बहुत ज़्यादा amazing है then जो लोग seed cycling से भी और lifestyle modification से भी cure नहीं हो पा रहे हैं उनके लिए फिर option बचती है medication की medication के लिए आप कोई भी अपने nearby जो आपका doctor है gynecologist है आप उनसे consult कर सकते हैं और वो आपकी underlying cause को देख के वो आपकी treatment स्टार्ट कर देंगी PCVL जो है वो ignore होने वाली या avoid करने आरी चीज़ बिल्कुल नहीं है आपको इस पर work करना चाहिए इसमें 60% तक जो लोग होते हैं वो walk से lifestyle modification से ठीक हो जाते हैं 30% तक जो लोग होते हैं उस seed cycling से कवर हो जाते हैं पीछे बचते हैं 10% लोग उन्हें जरूवत बढ़ती है medication की जो लोग भी ये issue face कर रहे हैं वो आज से इस पर work करना start कर दें इंशाला इंशाला आपको बहुत अच्छी outcomes मिलेंगे अगर आपको वीडियो अच्छी रगी हो तो लाइक कर दें सब्सक्राइब कर दें थैंक्यू सो मच अलाहाफेज